हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel math magic Patna में। तो जैसा कि SSC MTS का नोटिफिकेशन 17 तारीख को आने वाला था, जो उन्होंने अपने कैलेंडर में बताया था, वो 17 को नहीं आउट हुआ था। बच्चे उसका बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। फाइनली वो अभी 11 बजे रात में आउट हुआ है। तो इसमें काफ़ी सारे चेंजेस देखने को मिले हैं। तो इस वीडियो में आपको मैं डिटेल से बताने जा रहा हूँ कि क्या-क्या चेंजेस हुए हैं। तो वीडियो को लास्ट तक बिना स्किप किए देखिएगा ताकि कोई इंपॉर्टेंट चीज़ आप लोग मिस ना कर दें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को Like कर दीजिएगा। तो देखिए SSC MTS 2022 का जो वैकेंसी है वो आउट हो चुका है, जो कि 18/1/2023 यानी कि आज से 17 फरवरी 2023 तक भरा जाएगा। 17 फरवरी 2023 तक इसका लास्ट डेट है। वही ऑनलाइन पेमेंट का लास्ट डेट 19 फरवरी तक है। और इसमें एग्ज़ाम डेट भी मेंशन किया गया कि अप्रैल में आप लोग का एग्ज़ाम होगा। तो देखिए इसमें जो सबसे बड़ा चेंज देखने को मिला है, मैं पहले वैकेंसीज की बात कर लेते हैं कितना वैकेंसीज है। तो एमटीएस में 10,880 वैकेंसीज हैं, वो अभी इन्होंने अप्रोक्स रखा है, यानी कि अभी और बढ़ेगा ही। 10,880 ये लगभग 15-20 हज़ार तक भी जा सकता है। और वहीं हवलदार का 529 वैकेंसीज है। तो टोटल लगभग 11,300 कुछ वैकेंसीज हैं। तो काफ़ी वैकेंसीज हैं इतनी। उसके बाद देखिए ये रिजर्वेशंस के बारे में दे रखा है। डायरेक्ट मैं आप लोग को Pattern के पास ले चलता हूँ कि Pattern में उन्होंने क्या बदलाव किया है। 67 पेज का उन्होंने नोटिफिकेशन आउट किया है। ये देखिए सेंटर दिया हुआ है, एग्जामिनेशन सेंटर, आप लोग देख के सेंटर भी भर सकते हैं। ये देखिए ये है आप लोग का जो Pattern में बदलाव हुआ है। उन्होंने पहले तो दो सेशन में बांट दिया है। सेशन वन में आप लोग का मैथ्स एवं रीजनिंग है, वहीं सेशन टू में जी जीए एंड इंग्लिश है, मतलब कि जीके और इंग्लिश। तो जो मैथ और रीजनिंग होगा वो बीस बीस नंबर का, बीस बीस क्वेश्चन साठ मार्क्स का होगा, यानी कि मल्टीप्लाई थ्री मार्क्स आप लोग को मिल रहे हैं, जिसके लिए आप लोग को 45 मिनट का टाइम दिया जाएगा। वहीं जो है जे, जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश लैंग्वेज, ये 25-25 क्वेश्चन 75-75 मार्क्स के होंगे और इसके लिए भी आप लोग को 45 मिनट का टाइम दिया जाएगा, यानी 45 45 90 मिनट टाइम उन्होंने सेम रखा है, बस दो सेशन में बांट दिया है। और मैथ और रीजनिंग का पाँच पाँच क्वेश्चन कम कर दिया है। और वहीं जो नंबर पहले एक मिलता था, अब मल्टीप्लाई थ्री हो गया है। और इन्होंने में इसमें देखिए निगेटिव मार्किंग का बहुत बड़ा वो उन्होंने खेला है। देखिए क्या दे रखा है यहाँ पे, there will be no negative marking in session one. जो सेशन वन है आप लोग का मैथ्स एवं रीजनिंग का, इसमें निगेटिव मार्किंग है ही नहीं। वहीं देखिए क्या है, in session two there will be negative marking, जहां की सेशन टू जो आपका जीके और इंग्लिश है उसमें निगेटिव मार्किंग है। तो कितना निगेटिव मार्किंग है, one mark for each wrong. मतलब कि आप लोग अगर जीके और इंग्लिश में एक गलत कीजिएगा तो आप लोग का एक नंबर घटा दिया जाएगा। तो बहुत अच्छे से आप लोग को एग्जाम देना है। Candidates are therefore advise to keep this in mind while answering the question. तो इन्होंने यही पूरा Pattern चेंज कर दिया है। पहले सौ नंबर का एग्जाम होता था और उसके बाद फिर डिस्क्रिप्टिव होता था, उसके बाद होता था ज्वाइनिंग आप लोग का। यहाँ पे इन्होंने डिस्क्रिप्टिव हटा दिया है, डिस्क्रिप्टिव हटा दिया है। तो यहाँ पे देख लीजिए आप लोग का साठ, साठ, एक सौ बीस, एक सौ बीस नंबर सेशन वन में, वहीं पचहत्तर, पचहत्तर, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ नंबर सेशन टू, यानी कि दो सौ सत्तर नंबर में से आप लोग का मेरिट बनने वाला है। तो बहुत बड़ा बदलाव किया है SSC ने, जैसा कि उन्होंने सीजीएल में बदलाव करके उसके बाद फिर सीएचएसएल में बदलाव किया था, तो हम लोग को एक्सपेक्टेड था कि एमटीएस में भी वो कुछ ना कुछ चेंजेस करेंगे, लेकिन इतना बड़ा चेंजेस करेगी ये एक्सेप्टेड नहीं था कि निगेटिव मार्किंग का देख रहे हैं सेशन वन में कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है मैथ और रीजनिंग में, वहीं जिसमें बच्चों को गलती होती है उसी में निगेटिव मार्किंग मार्किंग है, जहां जीए और इंग्लिश सेशन है। वहीं सिलेबस का बात कर लेते हैं कि इसका सिलेबस क्या है। तो देखिए मैथ का सिलेबस है, it will be include question on problems relating to integers and whole numbers, LCM and HCF, decimal fraction, relationship between numbers, fundamental arithmetic operation and BODMAS, percentage, ratio, proportion, work time. मतलब कि मैथ्स का सिलेबस में इन्होंने कोई चेंजेस नहीं किया, बस सेम है वही जो पहले था। रीजनिंग भी लगभग वही है, जीए भी वही है, इंग्लिश में भी उन्होंने कोई चेंजेस नहीं किया है। हाँ, जिनका हवलदार का है उनको एग्जाम के बाद फिजिकल देना पड़ेगा। फिजिकल का क्या है देखिए, वॉकिंग है 1600 मीटर 15 मिनट में, 15 मिनट में मेल, मेल का 1600 मीटर वॉकिंग है, वहीं फीमेल का 1 किलोमीटर 20 मिनट में है। तो ये ब-, कोई बड़ा नहीं है, आराम से आप लोग कर लीजिएगा। तो फिजिकल ये है। हाइट आप लोग का मेल का 157.5 है, चेस्ट 81 सेंटीमीटर है, 5 सेंटीमीटर एक्सपेंशन के साथ। वहीं फीमेल का 152 सेंटीमीटर है और 48 केजी वजन।
ये उन्होंने देखिए कैटेगरी का दे रखा है। यहाँ पे उन्होंने सबसे लास्ट में जो हवलदार का वैकेंसी है वो उन्होंने बता रखा है कि कितना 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 किस जगह पे है। तो मैं वहाँ डायरेक्ट आप लोग को लेके चलता हूँ। सिक्स सेवन, देखिए आप लोग का स्टेट कोड वगैरह भी यहाँ पे दे रखा है उन्होंने। ये देखिए आप लोग का हवलदार का वैकेंसीज का डिटेल भी दिया हुआ है। सीजीएसटी औरंगाबाद में जीरो वैकेंसीज है। उसी तरह से देखिए सभी जगह का डिपार्टमेंट का दिए हुए है। इसमें टोटल जनरल का 201, एससी का 106, एसटी का 29, ओबीसी का 143, वहीं ईडब्ल्यूएस का 50 और टोटल पाँच सौ उनतीस वैकेंसीज हैं। तो हवलदार का vacancy details इन्होंने दे रखा है। तो हवलदार का वैकेंसी में आप लोग को काफ़ी कम चेंजेस देखने को मिलेंगे, लेकिन एमटीएस का वैकेंसीज में उन्होंने अप्रॉक्स लिखा है, यानी कि एमटीएस का वैकेंसीज बढ़ने का काफ़ी संभावना है। ये पोस्ट कोड है, उन्होंने पोस्ट कोड दे रखा है जो कि आप लोग को फॉर्म भरने टाइम लगेगा। और हाँ, इसमें एक चेंजेस और हुए हैं। पहले जो होता था लैंग्वेज एग्जामिनेशन का सिर्फ हिंदी और इंग्लिश होता था, इन्होंने अब ये पंद्रह लैंग्वेज में एग्जाम का कंडक्ट कराने का वो किया है, जिसका सभी का कोड यहाँ पे दे रखे हैं। तो फॉर्म भरने टाइम ही आप लोग को ये कोड लगेगा, तो इसका भी आप लोग से अच्छे से फॉर्म भरिएगा कि आप लोग को अगर हिंदी में एग्जाम देना है तो कोड जीरो वन चेक कर लीजिएगा, और इंग्लिश में देना है तो जीरो टू। इसी तरह से कोई बंगाली का है तो सभी का कोड दे रखा है, तो इसको आप लोग फॉर्म भरने टाइम ही देखिएगा। तो यही था जो नोटिफिकेशन में चेंजेस हुए हैं, मैंने अच्छे से आप लोग को बता दिया। फॉर्म कैसे भरना है, ये फॉर्म भरने का उन्होंने कुछ दे रखा है सैंपल। तो फॉर्म कैसे भरना है उससे रिलेटेड भी मैं कल वीडियो बना दूंगा। तो अगर आप लोग चैनल से नए नए जुड़े हैं तो चैनल को Subscribe कर दीजिएगा, ताकि आप लोग को कोई भी अपडेट सबसे पहले मिल जाए। तो यही था आज के वीडियो में। ये बहुत बड़ी खुशखबरी है, या फिर आप लोग जो कहें, क्योंकि डिस्क्रिप्टिव हट गया है। काफ़ी बच्चे डिस्क्रिप्टिव में अच्छे अच्छे नंबर ला के भी डिस्क्रिप्टिव में फेल हो जाते थे, क्योंकि डिस्क्रिप्टिव क्या है कि आप लोग लिख के भी आते हैं लेकिन आप कंफर्म नहीं रहते हैं कि आप लोग का होगा या नहीं होगा। तो डिस्क्रिप्टिव ख़त्म करके बहुत बड़ा, बहुत अच्छा काम किया है SSC ने। और देख रहे हैं SSC रात को ग्यारह बजे नोटिफिकेशन अपलोड कर रही है।
SSC इस बार अलग ही मूड में दिख रहा है। 19 के, जो नया कैलेंडर जारी किया उसमें 19 वैकेंसीज उन्होंने लाया है और वो सभी को 2024 के अप्रैल तक वो ज्वाइन भी करवा लेगा। तो बहुत फास्ट काम कर रहा है SSC. अब आप लोग भी अच्छे से पढ़ाई कीजिए। तो यही था आज के वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।